हेलो दोस्तों, मेरे आज के नॉर्ड वीपीएन के रिव्यू में आपको खुश आमदीद। नॉर्ड को टोरेंटिंग या कस्टमर सर्विस जैसी कैटेगरीज या महज मजमूई तौर पर भी बेहतरीन वीपीएन कहा जाता है। ताहम ये हर एक के लिए आइडियल साबित नहीं होगा। लिहाजा आज मैं ना सिर्फ नॉर्ड्स की स्ट्रेंथ्स के बारे में बात करूंगा कि ये इतना मकबूल क्यों है, बल्कि कुछ वजूहात और सिचुएशंस भी बताऊंगा जहां कोई और वीपीएन आपके लिए बेहतर हो सकता है। और अगर आप नॉर्ड वीपीएन को इस्तेमाल करने का फैसला करते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मौजूद लिंक को ज़रूर चेक करें ताकि आपको बेहतरीन डील मिल सके, क्योंकि मैं कुछ कूपन्स और डिस्काउंट कोड्स डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो यूजेबिलिटी से शुरू करते हैं। नॉर्ड को इस्तेमाल करते हुए आप एक ही वक्त में छह डिवाइसेस को कनेक्ट कर सकते हैं और नॉर्ड की apps Windows, Android, Mac OS, iOS और लिनक्स जैसी सभी डिवाइसेस पर मौजूद हैं। ताहम लिनक्स के लिए आपको इंस्टॉलेशन इंस्ट्रक्शंस को देखकर रेपोजिटरी पैकेज को इंस्टॉल करके इसका इस्तेमाल करना पड़ेगा। इसके अलावा क्रोम और फायरफॉक्स ब्राउजर्स पर नॉर्ड की एक्सटेंशंस भी मौजूद हैं। तमाम ऐप्स का इंटरफेस इस्तेमाल करने में काफ़ी आसान है, मगर कुछ वीपीएन्स के मुकाबले में इतना भी आसान नहीं है। आप मैप पर पिन्स की लिस्ट देख सकते हैं, जो कुछ लोगों को तो समझ में आ जाएगी, जबकि बाकी लोगों को इसमें कोई दिलचस्पी नहीं होगी, क्योंकि मैप इंटरफेस देखने में तो काफ़ी अच्छा है, लेकिन इस्तेमाल करते हुए बाज़ औक़ात थोड़ा मसला कर सकता है। पर इसमें एक अच्छी चीज़ यह है कि मोबाइल और डेस्कटॉप ऐप्स फंक्शनैलिटी और अपीयरेंस दोनों के हवालों से एक जैसी ही हैं, जो कि अक्सर बाकी वीपीएन्स में नज़र नहीं आता। इससे भी नॉर्ड को मल्टीपल डिवाइसेस पर इस्तेमाल करना आसान हो जाता है। और नॉर्ड से कनेक्ट करते वक्त अगर आप चाहें तो ये खुद ब खुद आपके लिए बेहतरीन सर्वर का इंतखाब करेगा, जिससे आपके वक्त की भी बचत हो सकती है। ये खास तौर पर इब्तदाई वीपीएन सार्फिन के लिए फ़ायदेमंद है, लेकिन यकीनी तौर पर एडवांस यूजर्स के लिए भी। और अगर आप चाहें तो मैनुअली हमेशा एक मुख्तलिफ सर्वर का इंतखाब कर सकते हैं। यानी ये एक बहुत ही यूजर फ्रेंडली वीपीएन है, जो इसे इब्तदाई यूजर्स और बिगिनर्स के लिए भी एक बेहतरीन वीपीएन बनाता है। और फिर परफॉर्मेंस के लिहाज से नॉर्ड के उनसठ ममालिक में पचपन सौ से ज्यादा सर्वर्स हैं, जिससे आपको लामहदूद बैंडविड्थ मिलती है। जबकि दूसरे वीपीएन्स ज्यादा तादाद में सर्वर रखने के बारे में तो कहते हैं, मगर बहुत ही कम के पास इतनी तादाद में डेडिकेटेड सर्वर्स होते हैं। और ये एक अहम चीज है, क्योंकि एक बार जब वीपीएन प्रोवाइडर एक हद तक कवरेज हासिल कर लेता है तो फिर सर्वर की क्वालिटी सर्वर की क्वांटिटी से ज्यादा अहम हो जाती है, क्योंकि डेडिकेटेड सर्वर्स वर्चुअल सर्वर से ज्यादा रिलायबल होते हैं। अब ज्यादातर नॉर्ड के सर्वर्स यूरोप और नॉर्थ अमेरिका में वाक़ हैं, तो ये एक स्टैंडर्ड है। और फिर स्ट्रीमिंग वाइज नॉर्ड तमाम अहम स्ट्रीमिंग सर्विसेज जैसे नेटफ्लिक्स, होलो, अमेज़न प्राइम और ऐसे कई सारे और प्लेटफॉर्म्स को भी अनब्लॉक करने में काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है। ताहम कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसका आपको ध्यान रखना पड़ेगा। मिसाल के तौर पर जब मैंने नेटफ्लिक्स को I K E V two protocol के साथ इस्तेमाल किया तो तब तो वो बिल्कुल ठीक चला, लेकिन जब नोड लिंक्स को इसी प्रोटोकॉल के साथ इस्तेमाल किया तो उसमें मसला आने लग गया था। लिहाजा अगर आप वी पी एन को पहली दफा इस्तेमाल कर रहे हैं तो ये जहन में ज़रूर रखें कि सारे इंक्रिप्शन मेथड एक जैसे काम नहीं करेंगे। इसीलिए अगर आपको किसी भी चीज़ में कोई परेशानी हो तो उनकी चैट सपोर्ट से राब्ता करें। मुझे खुद अमेज़न प्राइम को अनब्लॉक करने में काफ़ी मसला आया था क्योंकि कोई वर्किंग सर्वर नहीं मिल रहा था, तो फिर मैंने खुद चैट सपोर्ट से राब्ता किया था, जिससे मेरा टाइम भी बच गया था और वर्किंग सर्वर भी मिल गया। अब जबकि मुझे अमेज़न प्राइम का सर्वर ढूंढने में काफ़ी टाइम लग गया था, लेकिन दूसरी तरफ अब तक मैंने जितने भी वी पी एन इस्तेमाल किए हैं उसमें नोड नेटफ्लिक्स को अनब्लॉक करने में सबसे बेस्ट रहा है। यूएस और बाकी सारे इंटरनेशनल सर्वर्स बेहतरीन काम करते हैं। अगर आपको नेटफ्लिक्स को अनब्लॉक करने के लिए कोई वी पी एन चाहिए तो मैं आपको नोड को लाजमन रिकमेंड कर रहा हूं। और अगर आप स्पीड वाइज भी देखें तो नोड इस लिहाज में टॉप वी पी एन्स में आता है, पर मैंने इस चीज को कंफर्म करने के लिए कुछ टेस्ट किए थे और ये वाकई सबसे आगे है। पहले एक्सप्रेस वी पी एन की स्पीड सबसे तेज हुआ करती थी, लेकिन अब मुझे लगता है कि नोड सबसे आगे निकल गया है। पर मैं ये यकीनी तौर पर नहीं कह सकता कि ये ऐसे ही चलता रहेगा या फिर एक्सप्रेस दोबारा टॉप पर आ जाएगा। पर इसमें तो कोई शक की बात नहीं है कि नोड सबसे बेहतर और तेज वी पी एन है, जिसकी वजह से ये फोर के स्ट्रीमिंग, गेमिंग और टोरेंटिंग के लिए भी बेहतरीन है। टोरेंटिंग के हवाले से देखा जाए तो काफी वी पी एन ये सहूलत नहीं देते हैं, मगर नॉर्ड वी पी एन इसमें भी आगे है, पर पी टू पी और फाइल शेयरिंग सर्वर्स कुछ लिमिटेड हैं। ताहम अब दुनिया में पैंतालीस सौ से ज्यादा ऑप्टिमाइज सर्वर्स मौजूद हैं, जिसकी वजह से सर्वर्स ओवरलोडिंग वाला मसला पेश नहीं आता। इसमें भी नोड आपको डबल प्रोटेक्शन देते हुए ये फैसिलिटी देता है कि आप दो सर्वर्स को इकट्ठा कंबाइन करके एक सर्वर बना सकते हैं। तो आखिरकार टोरेंटिंग फास्ट है, आसान है, आपको अनलिमिटेड बैंडविड्थ भी मिलती है, हाईएस्ट लेवल ऑफ प्रोटेक्शन भी, और फिर थ्रोटलिंग की भी कोई फिक्र नहीं है। और अगर मजमूई तौर पर भी देखा जाए तो नोड आसानी से हैवी टोरेंटिंग के लिए बेहतरीन वी पी एन है। सिक्योरिटी की बात करें तो नोड ज़्यादा से ज़्यादा ऑनलाइन सिक्योरिटी और प्राइवेसी के लिए onion over वी पी एन servers का इस्तेमाल करता है। अगर आप चाहें तो आप डबल वी पी एन सर्वर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका मतलब यह है कि आप इंटरनेट ट्रैफिक को एक की बजाय बल्कि दो मुख्तलिफ वी पी एन सर्वर के जरिए भेज रहे होंगे, जिससे आपको डबल इंक्रिप्शन भी मिल जाती है। नोड ऑब्फुस्केटेड सर्वर्स भी मुहैया करता है, जो खास तौर पर हैवीली रिस्ट्रिक्टेड एनवायरनमेंट्स में काम करने के लिए डिजाइन किया गया है। मिसाल के तौर पर चाइना या मिडल ईस्ट ममालिक, जहां साइबर एनवायरनमेंट इंतहाई कॉम्प्लिकेटेड है और वी पी एन को इस्तेमाल करने से भी ब्लॉक कर दिया जाता है। ये सर्वर खास तौर पर किसी भी किस्म के इंटरनेट सेंसरशिप या रिस्ट्रिक्शन को ओवरकम करने के लिए बनाए गए हैं, जो आपको इंटरनेट इस्तेमाल करने पर पाबंदी वाले इलाकों में सफर करने या रहने वाले लोगों को अपनी पसंद के मुताबिक इंटरनेट इस्तेमाल करने की आज़ादी देती है। प्राइवेसी की बात की जाए तो नोड चूंकि पनामा बेस्ड है, जो वी पी एन फराहम करने के लिए खास तौर पर बहुत अच्छी जगह है और वो अपने नो लॉग्स पॉलिसी की एडिशनल ट्रांसपेरेंसी भी फराहम करते हैं। और फिर सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी पर नजर डालें तो नोड चैरिटी और जरूरतमंद लोगों को मुफ्त और डिस्काउंटेड वी पी एन फराहम करता है। इनमें एमनेस्टी इंटरनेशनल, the Guardian Angel Foundation और दी लिनक्स प्रोफेशनल इंस्टीट्यूट जैसे ग्रुप्स भी शामिल हैं। और सबसे अहम बात तो ये है कि उन ममालिक के शहरी जहां इंटरनेट पर बहुत ज़्यादा सेंसरशिप है, या वो लोग जो हुकूमत की निगरानी का निशाना बन जाते हैं, या हत्ता कि वो लोग जिनकी प्राइवेसी को खतरा हो सकता है, वो सब फ्री इमरजेंसी वीपीएन हासिल करने के लिए नॉर्ड से राब्ता कर सकते हैं। और फिर कस्टमर सपोर्ट के बारे में बात की जाए तो नॉर्ड के पास 24/7 लाइव चैट और ईमेल दोनों की सपोर्ट है। उनकी लाइव चैट सपोर्ट सब वीपीएन्स में से बेहतरीन है। कस्टमर सपोर्ट काफ़ी फ्रेंडली है और सिंपल से लेकर टेक्निकल सवालात तक हर चीज़ में हेल्प कर सकती है। कीमतों के लिहाज से तीन मुख्तलिफ प्लान्स हैं, एक महीने से महीने तक का और फिर एक और दो साल के प्लान्स। जितनी लंबी ड्यूरेशन का प्लान होगा उतना ज़्यादा डिस्काउंट होगा। दो साल वाला प्लान वैसे बेस्ट वैल्यू फॉर मनी है, इसलिए मैं आपको यही रिकमेंड करता हूं अगर आपकी जेब इजाज़त दे तो। और हाँ, डिस्क्रिप्शन में मैंने आपके लिए एक लिंक दिया है जिसे इस्तेमाल करके आप एक फ्री मंथ भी हासिल कर सकते हैं और ये ऑफर आपको उनकी वेबसाइट पर भी नहीं मिलेगी। जो चीज़ नॉर्ड को मुख्तलिफ बनाती है वो इसके बेहतरीन फीचर्स और इसकी कोई शॉर्ट कमिंग्स भी नहीं है। लिहाजा आप एतमाद से कह सकते हैं कि जब कभी भी वीपीएन की ज़रूरत हो तो नॉर्ड है आपके पास। आपके पास सेफ, सिक्योर कनेक्शन, गेमिंग या स्ट्रीमिंग करते वक्त तेज स्पीड के साथ रिलायबल और स्टेबल कनेक्शन होगा। और फिर इसके साथ साथ आपके पास एडिशनल सिक्योरिटी और प्राइवेसी ऑप्शंस भी हैं, जैसे डबल वीपीएन और ऑफस्केटेड सर्वर्स। इनकी कस्टमर सपोर्ट इंडस्ट्री स्टैंडर्ड है और फिर इनकी ऐप्स को इस्तेमाल करना भी आसान है, चाहे आप वीपीएन में नए भी हों तो। बेसिकली आप एक वीपीएन में बेहतरीन ऑलराउंड कारकर्दगी हासिल कर रहे हैं। मुझे लगता है कि आप नॉर्ड को इस्तेमाल करके काफी खुश होंगे और ये वो वीपीएन है जो मैं आपको हाईली रिकमेंड करता हूँ।